Hi guys welcome to Style and Strike so आज की वीडियो में मैं करने वाली हूँ ये मेकअप लुक जिसमें सबसे इम्पॉर्टेंट एलिमेंट है ये Kajal, जो कि आप देख सकते हैं थिक Kajal लुक है। बहुत लोगों को इस तरह का थिक Kajal लगाना काफ़ी पसंद है, लेकिन उन्हें नहीं पता होता कि किस तरह से लगाना है।
तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि इस तरह का लुक किस तरह से क्रिएट करना है और ये बहुत ज़्यादा सिंपल है, बहुत एलिगेंट है और साथ ही में बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव भी है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको लगाना होता है प्राइमर। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली है तो आपको प्राइमर ज़रूर लगाना चाहिए और मैं यहाँ पे टी जोन पे प्राइमर लगा रही हूँ। इससे आपके पोर्स जो हैं वो फिल हो जाते हैं, नज़र नहीं आते हैं और मेकअप काला नहीं पड़ता है, मेकअप लॉन्ग लास्टिंग भी रहता है, काफ़ी टाइम तक आपका मेकअप टिकता है एंड काफ़ी अच्छा लगता है, फ्लॉलेस लगता है। तो अगर ऑयली स्किन है तो ज़रूर आप प्राइमर लगाइए इस तरह का सिलिकॉन बेस्ड। अगर ड्राई स्किन है तो मॉइस्चराइजिंग प्राइमर आप यूज़ कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पे यूज़ करने वाली हूँ fit me foundation. ये कोई भी लगा सकता है, अगर आपकी ड्राई स्किन है, ऑयली स्किन है, कैसी भी स्किन है तो आप लगा सकते हैं। उसके अंदर मैंने ऐड किया है Swiss beauty का रियल मेकअप बेस, क्योंकि मेरी स्किन ड्राई है तो ये थोड़ा सा ड्यूई इफेक्ट देगा, इसीलिए मैंने ये Swiss beauty का रियल मेकअप बेस इसमें ऐड किया है थोड़ा सा ड्यूई इफेक्ट के लिए। तो यहाँ पे मैं डॉट डॉट करके अप्लाई कर रही हूँ। उसके बाद ये मैंने वेट ब्यूटी स्पॉन्ज लिया है और इससे मैं डैप डैप करते हुए ब्लेंड कर रही हूँ अपने foundation को। आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से ब्लेंड हो जाता है ब्यूटी स्पॉन्ज से और इसे वेट ही यूज़ करना होता है। वेट करके आप जो भी पानी होता है उसमें वो निकाल दीजिए और उसके बाद इसे यूज़ कीजिए। सो foundation अप्लाई करने के बाद आपको लगाना होता है कंसीलर, ताकि आप अपने डार्क एरियाज़ को छुपा सकें, हाइड कर सकें। लेकिन उससे पहले मैं यहाँ पे ऑरेंज color corrector लगा रही हूँ, क्योंकि मेरे बहुत ज़्यादा डार्क सर्कल्स हैं और जब आप कंसीलर लगाते हैं तो आपके जो डार्क सर्कल्स होते हैं, अंडर आई एरिया होता है, वो ग्रे लगने लगता है। तो उसे हटाने के लिए, उसे छुपाने के लिए आपको ऑरेंज color corrector लगाना है। इससे आपका जो अंडर आइज़ है वो ग्रे नहीं लगेंगे और बिल्कुल अच्छे से कवर भी हो जाएंगे। तो अच्छे से आपको ऑरेंज color corrector लगाना है। जहाँ भी आपको डार्कनेस, ब्लैकनेस है वहाँ आप लगा सकते हैं। ये इनसाइट का पैलेट है जो कि मैंने आपको दिखाया है, इसमें बहुत सारे color corrector आपको मिल जाते हैं। तो यहाँ पे मैं ये पैक का स्पॉन्ज ले रही हूँ छोटे वाला और उससे ब्लेंड कर रही हूँ। ऑरेंज color corrector के बाद आपको लगाना है कंसीलर। यहाँ मेरे पास है Swiss beauty का कंसीलर, इसमें मेरा शेड है सैंड सेबल और ये बहुत ही अच्छा कंसीलर है। एंड आप देख सकते हैं मैं इसे अपने अंडर आइज़ पे लगा रही हूँ। जहाँ भी मैंने ऑरेंज color corrector use किया था वहाँ मैं अप्लाई कर रही हूँ कवर करने के लिए। और जहाँ भी आपको अपने स्किन पे रेडनेस या ब्लैकनेस लगती है, जहाँ पे भी आपको लगता है इसकी ज़रूरत है, आप वहाँ पे लगा सकते हैं कवरेज के लिए।
Concealer अप्लाई करने के बाद आपको इसे भी अच्छे से ब्लेंड करना है और आप स्पॉन्ज की हेल्प से इसे ब्लेंड कर सकते हैं, जैसे कि मैं वीडियो में दिखा रही हूँ। एज़ मुझे थोड़ा सा नीड और लग रहा है कंसीलर का तो मैं थोड़ी सी क्वांटिटी में कंसीलर और अप्लाई कर रही हूँ ताकि वो जो ऑरेंज corrector था वो अच्छे से छुप जाए। अब मैं कंसीलर को सेट करने के लिए ये Maybelline fit me compact ले रही हूँ और इससे मैं अपने अंडर आइज़ को और आइज़ को सेट कर लूँगी। एंड इससे क्या होगा कि आपका कंसीलर जो है वो क्रीज नहीं होगा और लाइंस नहीं बनेंगी, अच्छे से आप आई शेडो अप्लाई कर सकते हैं अगर आपको करनी है तो। अब मैंने लिया है थ्री इन वन शुगर का आर्कराइवल brow pencil और यहाँ पे मैं इसे यूज़ कर रही हूँ अच्छे से फिल इन करने के लिए, आप देख सकते हैं इसमें मेरा शेड है जेरी ब्राउन एंड ये काफ़ी अच्छे से फिल इन करता है आईब्रोज़ को। और उसके बाद मैं स्पूली ब्रश की हेल्प से कॉम कर लूँगी अपने आईब्रोज़ को। तो फिल करने के बाद आप ब्रश यूज़ कर सकते हैं जो कि इसके साथ ही आपको दिया जाता है। सो ये स्पूली ब्रश है जो कि इसके बैक साइड पे है और इससे काफ़ी अच्छे से आईब्रोज़ जो है कॉम हो जाती हैं। आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से हो रही हैं और इससे बहुत ही नेचुरल इफ़ेक्ट आता है। बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करना है अपने आईब्रोज़ को, बहुत ही हल्के हाथों से आपको पेंसिल इस पे चलाना है और उसके बाद आपको ये स्पूली ब्रश की हेल्प से ब्रश कर देना है, कॉम कर देना है। अब मैं यूज़ कर रही हूँ मैक का कोल टेक्नोकोल Kajal. सो, यहाँ पे मैं अपने वाटर लाइन पे इसे लगा रही हूँ और वाटर लाइन से थोड़ा सा नीचे लैश लाइन पे भी अप्लाई करूँगी ताकि अच्छे से मैं इसे स्मच कर पाऊँ। और आप कोई भी Kajal ले सकते हैं जो कि डार्क हो और जो ईज़िली स्मज हो जाता हो, मतलब कि जल्दी से सेट नहीं होता है, वो वाला Kajal आप ले सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि मैंने वाटर लाइन पे Kajal लगाया है, अपर वाटर लाइन पे भी, लोअर वाटर लाइन पे भी, और मैंने लैश लाइन पे भी Kajal लगाया है, लोअर लैश लाइन पे। और उसके बाद आपको एक फ़्लैट ब्रश लेना है एंड इसे स्मज करना है अच्छे से ताकि लोअर लैश लाइन पे Kajal आपका जो है स्मज हो जाए और बहुत ही बढ़िया लगता है, स्मोकी इफ़ेक्ट लगता है। और आपको दिख रहा होगा कि मैंने वाटर लाइन में दोबारा से फिल किया है क्योंकि थोड़ा सा डार्क करने के लिए अपनी आइज़ को, इसीलिए मैंने किया है फिल। और अब मैंने ये आई शेडो पैलेट लिया है Wet and wild का, ब्राउन शेड ले रही हूँ और अपने जहाँ पे मैंने स्मज किया था Kajal को उस पर अप्लाई कर रही हूँ। काफ़ी अच्छा इफ़ेक्ट आता है, स्मोकी इफ़ेक्ट आता है, सॉफ्ट इफ़ेक्ट आता है, इससे हार्श नहीं लगता है आपका जो I look है। आप चाहें तो ब्लैक आई शेडो भी यूज़ कर सकते हैं, पर मैंने ब्राउन यूज़ किया है। उसके बाद मैं आई lash curler यूज़ कर रही हूँ। Eye lash curler आपको पहले यूज़ करना है मस्कारा से ताकि आपकी लैशेज़ जो हैं वो थोड़ा सा कर्ल हो जाएँ और उसके बाद आपको मस्कारा यूज़ करना होता है। तो एक दो बार मैंने देखिए ये यूज़ किया है आई lash curler, ये Vega का eye lash curler है।
और अब मैं यूज़ करूँगी मस्कारा, ये है मेबलिन का लैश सेंसेशनल मस्कारा एंड ये मेरा फेवरेट मस्कारा है। सो लैश कर्लर यूज़ करने के बाद जब हम मस्कारा यूज़ करते हैं तो काफ़ी अच्छे से आपके लैशेज़ कर्ल हो जाती हैं, बहुत ही अच्छा इफ़ेक्ट मिलता है। आप देख सकते हैं मैं यूज़ कर रही हूँ। एंड एक कोट लगाने के बाद मैं दोबारा से अपने लैशेज़ को लैश कर्लर की हेल्प से कर्ल करूँगी, उससे काफ़ी अच्छा इफ़ेक्ट आपको पता चल जाएगा कि मिल जाता है। आप नोट कर सकते हैं कि मैं किस तरह से मस्कारा अप्लाई कर रही हूँ, शेक कर कर के, ताकि जो सारी लैशेज़ हैं वो अलग-अलग ही लगें, चिपके नहीं। और लोअर लैश लाइन पे भी मैं मस्कारा अप्लाई कर रही हूँ, लोअर लैशेज़ पे भी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छे से ये मस्कारा अप्लाई हो रहा है एंड एक एक लैश जो है वो अलग-अलग आपको नज़र आएगी। तो यहाँ मेरा I look complete हो चुका है, काफ़ी सॉफ्ट लुक लग रहा है और डेली बेसिस पे भी आप इसे ट्राई कर सकते हैं। अब मैं यूज़ कर रही हूँ ये परफ्यूजन का पैलेट और न्यूड ब्लश ले रही हूँ, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा न्यूट्रल लुक है, इसीलिए यहाँ पे न्यूड ब्लश ही बहुत ही अच्छा लगेगा। आपको पिंकिश टोन में ब्लश की ज़रूरत नहीं है यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए आपको ऊपर की तरफ ब्लश अप्लाई करना है ताकि आपका फेस लिफ्टेड लगे, आपका फेस चिजल्ड लगे एंड काफ़ी अच्छा लगता है इस तरह से। अब मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ Wet and Wild का Contour एंड हाईलाइट पैलेट और मैं ब्रॉन्ज़र यूज़ कर रही हूँ अपने फोरहेड पे। फोरहेड को छोटा दिखाने के लिए आप इस तरह से यूज़ कर सकते हैं ब्रॉन्ज़र। अब मैं ब्रॉन्ज़र को यूज़ करूँगी अपनी जॉ लाइन पर ताकि मेरा फेस थोड़ा सा चिजल्ड लगे, पतला सा लगे। तो इस तरह से आप यूज़ कर सकते हैं एंड काफ़ी अच्छे से मैं ब्लेंड कर रही हूँ, आप देख सकते हैं। सेम प्रोफ्यूजन पैलेट मैं ले रही हूँ हाईलाइट के लिए भी। सो यहाँ पे गोल्डन वाला शेड मैं अपने हाईएस्ट पॉइंट्स पे लगा रही हूँ चीक्स के, और सिर्फ चीक्स पे मैं लगाने वाली हूँ और थोड़ा सा मैं नोज़ पे लगाने वाली हूँ। सटल लुक रखना है मेरे को, तो इसीलिए मैं सिर्फ चीक्स पे और नोज़ पे अप्लाई कर रही हूँ, फॉरहेड पे अप्लाई मैं नहीं करने वाली हूँ। इसके बाद मैंने लिया है Wet and Wild का ये लिक्विड Lipstick, ये है कैट सूट लिक्विड Lipstick और ये शेड है give me mocha. I love this shade, nude brown shade है ये, काफ़ी अच्छा लगता है।
अब मैंने यहाँ पे कनफुल वाले झुमके पहने हैं, तो आप झुमके पहन सकते हैं, जंक ज्वेलरी काफ़ी अच्छी लगेगी इस लुक के साथ। और बिंदी अप्लाई की है मैंने। अब मैं अपने मेकअप को सेट करने के लिए, ड्यूई करने के लिए, क्योंकि मुझे ग्लोइंग लुक पसंद है, तो मैं यहाँ शुगर का grand finale highlighting setting mist apply कर रही हूँ, इल्यूमिनेटिंग वाला, और काफ़ी अच्छा इल्यूमिनेटिंग लुक देता है ये। मैंने स्प्रे कर लिया है एंड मेरा मेकअप जो है वो फिक्स हो चुका है अच्छे से। सो, ये है मेरा complete look. I hope so ये आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलिएगा, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, और आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। बाय।